Hello friends, welcome to my channel civil Bhai. अब हमारे मन में एक चीज़ आता है कि हम बिल्डिंग बना रहे होते हैं तो उसमें हमारा कंक्रीट में कितना सीमेंट, sand और कितना aggregate लगना है वो कैसे जानेंगे। अगर हमारा मिक्स फाइव है, एम फाइव है, यानी कहने का मतलब एम फाइव कहने का मतलब है, जैसा कि आप देख सकते हैं एम फाइव कहने का मतलब one is to five is to ten, यानी पहला हमारा सीमेंट होता है, दूसरा sand और तीसरा जो हमारा aggregate होता है। यानी जितना sand लगेगा उसका पाँच गुना हमारा sand लगेगा और उसका जो दुगुना है हमारा aggregate लगेगा। तो उस केस में हमको पता नहीं होता है कि हमारा इतना एरिया है तो इतने हमारा sand कितना लगेगा, aggregate कितना लगेगा और हमारा सीमेंट कितना लगेगा। तो उस चीज़ को हम ठेकेदार से पूछते हैं, नहीं तो किसी को अंदाज में पूछते हैं कि इतना है तो इतना कितना कैसे करेंगे। तो घबराने की कोई बात नहीं है, वीडियो में आगे तक बने रहे, उस चीज़ को मैं आज क्लियर करूंगा। एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको बता रहा हूं, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं एक क्वेश्चन लिया हूं, उसमें देख सकते हैं एक स्लैब है जिसका लंबाई पाँच मीटर दस मीटर है और पाँच मीटर चौड़ाई है और उसका जो डेप्थ है एक सौ पचास एम एम है और हमारा जो ग्रेड है, यानी ग्रेड कह सकते हैं एम फाइव जो ग्रेड है, ग्रेड ऑफ कंक्रीट के अनुसार हमारा सीमेंट sand aggregate कितना लगेगा। तो जैसा कि हमारा लेंथ हमारा टेन मीटर है, विड्थ हमारा फाइव मीटर है और इसका जो थिकनेस है, इसकी जो मोटाई है वो हमारा एक सौ पचास है। तो अब इसका हम सॉल्यूशन जानेंगे। तो सबसे पहला चीज़ हमको क्या करना है कि जो भी ये एरिया है तो उसको हमको क्या करना है, पहले वॉल्यूम में कन्वर्ट करना है। तो वॉल्यूम ऑफ स्लैब कंक्रीट, तो लंबाई, चौड़ाई और हमारा thickness ten into five into point one five, तो इसका जो वॉल्यूम आया हमारा seven point five M Q आ गया। अब हम जानेंगे एक चीज़ और कि जो हमारा कंक्रीट होता है तो उसका जो डेंसिटी होता है वो हम कंसीडर करते हैं फिफ्टी से फिफ्टी फोर परसेंट। तो हमारा एक एम क्यू के लिए करते हैं, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो फिफ्टी फोर परसेंट होता है फिफ्टी फोर डिवाइडेड बाय हंड्रेड करेंगे तो पॉइंट फाइव फोर आएगा और एक एम क्यू के लिए हमारा इसके लिए हम क्या किया one plus point four five, कहने का मतलब वन पॉइंट फाइव फोर। तो उसी चीज़ को हम क्या करेंगे, अब ड्राई में कन्वर्ट करेंगे। मतलब अभी थोड़ा हमारा सूखे में, सूखे में जो हमारा ये कंक्रीट का जो वॉल्यूम आया था उसमें क्या करेंगे, इस चीज़ को हमारे डेंसिटी को मल्टीप्लाई करेंगे। तो seven point five into one point five four इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना आएगा eleven point five five M cube. ये हमारा क्या निकल गया, कंक्रीट का ड्राई वॉल्यूम निकल गया। अब नेक्स्ट पेज की तरफ चलते हैं। अब चलते हैं कि हमारा जो मिक्स है, अब वो मिक्स कौन सा रेशियो का है। तो जैसा कि हमारा क्वेश्चन था एम फाइव, तो एम फाइव कहने का मतलब है one is to five is to ten, यानी पहला हमारा सीमेंट होता है, दूसरा sand और तीसरा जो हमारा aggregate है। तो तीनों को क्या करेंगे, आप जो भी ग्रेड होगा, आप एम टेन लेना चाहेंगे, एम सेवन लेना चाहेंगे, जो भी ले सकते हैं, जो भी हमारा उसका प्रोपोर्शन आता है उसको हम क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो one plus five plus ten equals to हमारा सिक्सटीन, जो भी मिक्स होगा उसको हम प्लस कर देंगे तो हमारा सिक्सटीन नंबर आ गया।
अब हमको यहाँ जो मिक्स है उसमें सीमेंट हमारा एक परसेंट है और दूसरा जो sand है वो पाँच परसेंट है और हमारा aggregate है जो हमारा टेन है। यानी कहने का मतलब है एक के जी sand डालेंगे तो उसका पाँच गुना हमको sand डालना पड़ेगा और जो उसका सीमेंट का दस गुना हमारा क्या डालना पड़ेगा, aggregate डालना पड़ेगा। तो पहले हम चलते हैं सीमेंट का कैलकुलेशन के पास। तो सीमेंट हमारा कहने का मतलब है जो टोटल हमारा क्वांटिटी है उसका हमारा एक परसेंट है, तो टोटल हमारा कितना है, सिक्सटीन है, तो वन डिवाइडेड बाय सिक्सटीन। उसी तरीके से हमारा sand क्या है, फाइव डिवाइडेड बाय सिक्सटीन। उसी तरह के aggregate कितना हमारा टेन अपॉन सिक्सटीन। तो पहला हमारा sand सीमेंट का देखेंगे तो देख सकते हैं वेट निकालने के लिए हमारा वॉल्यूम, जो हमारा वॉल्यूम निकला है और इनटू हमारा डेंसिटी। तो वॉल्यूम कहने का मतलब हमारा कितना परसेंट है, one by sixteen into volume हमारा देख सकते हैं यहाँ पे इलेवन पॉइंट फाइव थ्री। तो उसको मल्टीप्लाई करेंगे और जो हम डेंसिटी ऑफ सीमेंट यानी सीमेंट का निकाल रहे हैं तो हमारा सीमेंट का डेंसिटी कितना होता है हमारा 1440 केजी पर मीटर क्यूब। ये तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर क्यूब से मीटर क्यूब कैंसिल हो जाएगा और हमारा ये जो मल्टीप्लाई करने eleven, eleven point five five into चौदह सौ चालीस तो मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह हज़ार छः सौ बत्तीस और डिवाइडेड बाय हमारा सिक्सटीन के जी। तो इसको इससे मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो हमारा कितना आएगा one zero three nine point five K G हमारा सीमेंट आ गया। अब हमारा एक बैग में सीमेंट जो है हमारा फिफ्टी के जी होता है, तो जो भी हमारा केजी में है उसको क्या करेंगे फिफ्टी से डिवाइड कर देंगे तो हमारा बैग्स में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी बैग हमारा जो आया twenty point seven nine bag, मतलब हमारा बीस बैग सीमेंट लगेगा। अब चलते हैं sand की तरफ। तो sand हमारा एक्चुअली वो आता है हमारा क्यूबिक फीट में, जो भी हमारा जो एरिया में हमारा सीमेंट sand जो मिलता है वो हमारा क्यूबिक फीट में आता है। तो क्यूबिक फीट में मेजरमेंट करते हैं तो हम क्या किए उसको एक एम क्यू, एक एम क्यू कहने का मतलब हमारा thirty five point three cubic feet. Metre को हम क्यूबिक फीट में कन्वर्ट किए क्योंकि हमारा मार्केट में क्यूबिक फीट के अनुसार उपलब्ध रहता है। तो वॉल्यूम ऑफ sand, अभी वॉल्यूम sand का निकालना है तो sand हमारा कितना है फाइव डिवाइडेड सिक्सटीन और वॉल्यूम कितना था जो स्लैब का जो था eleven point five five into जो हमारा एक एम क्यू का क्यूबिक फीट है तो thirty five point three two. ये तीनों को ऊपर को मल्टीप्लाई करेंगे तो two zero three nine point seven three divided by sixteen, इसको करेंगे तो हमारा कितना आएगा, डिवाइड करेंगे दोनों को तो एक सौ सत्ताईस क्यूबिक फीट आएगा। अब चलते हैं कि हमारे गांव में जो होता है वो ट्रैक्टर का ट्रॉली रहता है, तो ट्रैक्टर का ट्रॉली में हमारा लगभग जो है 80 क्यूबिक फीट आता है, 80 से हमारा 100 क्यूबिक फीट आता है। तो क्या करेंगे इसको डिवाइड कर देंगे तो हमारा ट्रॉली भी निकल जाएगा। तो हमारा क्यूबिक फीट में हमारा sand का क्वांटिटी यहाँ पे 127 क्यूबिक फीट हो गया। अब उसी तरीके से चलते हैं aggregate. Aggregate का भी सेम कंडीशन है, ये भी हमारा क्यूबिक फीट में मिलता है। तो इसके लिए one M cube equals to पैंतीस पॉइंट थ्री टू क्यूबिक फीट। तो वॉल्यूम ऑफ aggregate कितना होगा हमारे टेन डिवाइडेड बाई सिक्सटीन, और वॉल्यूम हम देख सकते हैं यहाँ पे इलेवन पॉइंट फाइव फाइव। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो four zero seven nine point four six divided by sixteen divide करेंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, क्यूबिक फीट में कन्वर्ट हो जाएगा। और कन्वर्ट होने के बाद हमको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, हम खुद इस वीडियो को पूरा देख के हम जान सकते हैं। तो ऐसी और रोचक जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.